पहले के टाइम में अगर कोई क्रेस्ट्रक्शन का काम करवाना होता था तो बहुत सारी लेबर और मेन पाउर की जरूत होती थी। ये अपना पसीन अभा के काम तो काफी अच्छा खासा कर लेते थे पर इस दोरान वक्त ज्यादा लगता था। लेकिन जैसे जैसे समया के बढ़ता गया ऐसे काम को जल्द से जल्द पूरा करने का प्रेसर भी बढ़ता गया। उस जमाने में ना तो इतने डवर्स टेकनलोजी थी और ना ही इतने संसादन मुझूद थे। लेकिन फिर 1950 के दुस्तक में एक ऐसी मसिन की खोजोई जिसने इन सारे कामों को काफी हद तक आसान और फास्ट कर दिया था। टेक्टर जैसा दिखने वाला यह बहुती अदबूर इंजी दिनिंग का कमाल कहता है इसे जिसे आज हम बेको लोडर के नाम से जाते हैं। वही आप सभी का प्यारा जीसी भी। तो आज की वीडियो में इसी बेको लोडर के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट में आप सभी को बताने वाला हूँ जो सायदी आप सभी को पता हो। इनमें से कुछ फैक्ट तो ऐसे हैं जिसे जानकर आप हैरान और दंग रह जाएंगे। चलिए वीडियो को आरण किया था वाला हूँ नमबर वन बेको लोडर सेग्में में आज के टाइम में सबसे फैमस कंपनी है जीसी भी। इस कंपनी ने बेको लोडर के दुनिया में अलगी बादसाहत बना रखी है। लेकिन आप में से ज्यादा लोगों को नहीं पता होगा कि दुनिया का पहला फुली इंटीग्रेटर वेको लोडर जीसी भी ने नहीं बलकी किसी और कपनी ने बनाया था। आप लोगों को सायद यकिन ना हो पर सत यही है। यह कारणाम सन 1957 में जे आई केस ने यूनाइटेड स्टेट में किया था। फुली इंटीग्रेटर और कपनी वोरंटी के साथ इस कपनी ने बेको लोडर लॉंच किया था। मोडल का नेम था 320। यहां से एक नई शुरूआत होई यहां का है तो बेको लोडर का चनम हुआ। आज के टाइम में एक से बढ़कर एक एड़वास लेवल के बेको लोडर मार्केट में अवेलेबल है। पर इनकी शुरूआत तो केस के द्वारा ही की गई थी। क्या यह वाला फेक्ट आपको पता था? कमेंट करके मुझे चरूरू बताईए। नमबर दो बेको लोडर का मिनिंग आप सभी ने यह तो जान लिया कि सबसे पहला बेको लोडर की इस कपनी ने बनाया था। पर क्या आपने कभी सोचा है इसे बेको लोडर के के ही क्यों बुलाए जाता है। इस मशिन का नाम बेको लोडर ही क्यों रखा गया? नहीं जानते? अरे मैं हूँ ना? सब कुछ बता हूंगा? आई ला! दरसल अगर आप बेको लोडर को ध्यान से देखे तो इसमें एक बड़ा सा बकेट आगी के और दिया जाता है और एक बकेट लोडर के पीछे के और दिया जाता है। इसे काम आप बेक ओफ दे लोडर यानि लोडर के पीछे से आप काम ये करते हैं। इसलिए इसको नाम दिया गया बेक ओ लोडर यानि ये कैसा लोडर जो आगे से भी काम कर सके और बेक ओफ दे लोडर यानि पीछे से भी काम कर सके। इसलिए इस में को इंजिनिरिंग का क जाता है और हमारे प्यारे भारत देश में इसे सभी जिसी भी कहके बुलाता है क्या ये वाला फेक्ट आपको पता था कमेंट करके मुझे ज़रूर बताईए नमबर 3 आप सभी ने ये भी जान लिया कि सबसे पहला बेको लोडर की कपनी ने बनाया था और इसे बेको लोडर के क्यों बुलाए जाता है अब इसके फीचर और इसके फायदा के बारे में बात करेंगे सबसे पहले इसके फीचर जान लेते हैं जो कि आप किसी भी कपनी का बेको लोडर खरी दो वो सब में को मनी रेते हैं सबसे पहले बेको लोडर का सबसे बड़ा फीचर यही है कि इस मसीन के साथ आप लोडिंग और एक्सकेवेसन यानि खुदाई दोनों ही काम एक ही मसीन के साथ कर सकते हैं यह मसीन काफी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं दूसरा सबसे बड़ा फीचर है अगर आपको एक साइट से दूसरी साइट इस बेको लोडर को भेजना हो जो की पचास या सो किलोमेटर की रेंज हो तो यह मसीन मेक्सिमम 40 किलोमेटर प्रती आवर की स्पीड से एक जगा से दूसरी जगा पोच सकता है इससे आपका ट्रांस्पोर्टिंग का कोस्ट काफी हद तक बच जाता है यह मसीन 2-wheel drive और 4-wheel drive option के साथ दी जाती है और comfortable operator cabin जिसमें powerful AC प्यारा सा round shape में steering wheel, music system, आरायम दैक सवारी के लिए seat, FM radio जिसे कमाल के फीचर के साथ इस मसीन को दिया जाता है जैसे कि आप कोई car ही क्यों ना चला रहे हो यह तो बात हो गई इस बेको लोडर के कुछ basic फीचर के बारे में अब इसके फायदे में आपको बताता हूँ इस मसीन का सबसे बड़ा फायदा यही है कि यह मसीन आपके सभी काम में आसानी से fit हो जाता है तो ऐसा नहीं है कि इसको सिर्फ एक ही काम में यूज़ किया जाता है जैसे कि earth work, construction work, demolition work, soil work, agriculture work, इत्यदी कामों के लिए इसे आप यूज़ कर सकते हो तो कोई भी काम हो आपकी जेव यह मसीन हम में साब बड़ता रहेगा इन बेकलोर के साथ आप अपने काम के अनुसार अलग-अलग attachment भी लगा सकते है यह काफी कमाल का फाइदा है जैसे कि रोक ब्रेकर, ग्रेपल, कपलल, रिपर, ओगर जैसे वेरियस टाइप अटजमेंट इसके साथ लगा सकते है तो यह काफी flexible product साबित होता है आपके लिए अपने आप में यह कमाल की बात है इसे ऐसे design किया गया है कि यह आराम से एक जगा से दूसरी जगा मूग कर सकता है और इसके heavy tire के कारण यह कैसी भी जगा हो, ओफ रोडिंग हो, जंगल टैप एरिया हो या कैसी भी जगा हो, कहीं भी यह आसानी से अपने काम को अंजाम देता है वो जगा पर पहुँचके इस machine के लिए कोई भी limit नहीं है भाई तो यह कुछ बेक लोडर के महत्वपून फायदे या एड़वर्ट इन थे जो आपको मैंने पता है आपका क्या के नहीं है इसके बारे में मुझे कमेंट करके चरूर बताईए नमर फूर अब बात करता है आखिर कार इन बेक लोडर को किन किन एप्लिकेशन में यूज़ किया जाता है मतलब कि कौन से काम पूरे करने के लिए इन बेकलोडर को वास्तों में उप्योग लिया जाता है वैसे तो वास्तों में संजिदत था वीडियो की सरुवत में मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया पर थोड़ा डीटिल में मैं आपको बता दू इन बेकलोडर को सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन वर्क में यूज किया जाता है जैसे के रोड बनाना, कोई बड़ी बिल्डिंग बनानी हो, लाइन्स वगेरा के खुदा ही हो या पाइप को जमीन में बिठाना हो फिर डेमोलिशन वर्क, किसी भी बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन से बने होई चीज को तोड़ना हो एगरी कल्चर वर्क, माटेरियल लोडिंग, माटेरियल ट्रांस्पूर्डिंग वगेरा वगेरा कामों के लिए इन बेकलोडर को काफी उप्योग में लिया जाता है नमबर फाइड, मैंने लगबग लगबग इस बेहतरिन मसिन के बारे में सारे फेक्ट आप सबी को बता दिये सायद इसके कारण आप इन बेकलोडर को और भी अच्छे से समझ गए होंगे तो लास्ट में आपको ये बताना भी जरूर है कि इन बेकलोडर को कौन सी कपनिस बनाती है जो की वर्ल्ड फेमोस है इन में से जाते दर कपनिस को तो आप सभी जान दई होगे पर बताना मेरा काम है इस लिस्ट में सबसे पहले नमबर आता है जी सीबी का कोई भी बेकलोडर हो इसके मामले में जी सीबी नमबर बन है इसके बाद केस, केटरपिलर, टाटा हिटाची, महेंदरा और्थमास्टर, बूल मसीन, एस, एसकोट और बोबकेट और लास्ट में मोनिटाव ग्रूप वेचा तो बहुत सी कपनी बेकलोडर बनाती है, पर यहां हमने कुछ फेमस ब्रांड को ही इन्वरूट किया गए अगर आपके इसाब से कोई और कपनी का नाम इल्शिस में होना चाहिए, तो आप मुझे कमेट करके अपनी राए चरूद दे सकते हैं तो बस मेरे प्यारे दोस्तों, यही था आज के वीडियो में, आप सभी को मेरा एफट कैसा लगा, मुझे कमेट करके बताना ना बूले और आप नेक्स्ट ऐसे कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं, वो भी मुझे कमेट करके बता सकते हैं तो मिलते हैं एकले वीडियो में, तब तक अपनी तबित का ध्यान दखे, थेंक्यू, तन्यवाद, जै माता जी और सोरी, बहुत टाइम के बाद मैं ये वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ आपके सब्सक्राइब का बहुत बहुत सुक्रिया, मैं आपका सुक्रवार गुरुवार हूँ आई ला, मिलते हैं एकले वीडियो में, ये